विदिशा एंपी में साहू समाज द्वारा मा कर्म जयनती के अवसर पर परिचे सम्मेलन शोभायात्रा सहित कई आयोजन शनिवार को किये गए जिसमें साहू समाज द्वारा मा कर्मा की जहांकी सजवा कर चल रही समार हो निकाला जिसमें ब्रज की एक अलाकारो द्वारा सुंदर निरत की प्रस्तुती दी गए इस दोरान चल समारो का स्वागत नगर में जगे जगे पर किया गया इस मौके पर बड़ी संख्या में साहू समाज के नागरिक महिलाएं शामिल होए चल समारो का समापन तपोवन भूमी तालाव आशरम पर हुआ तथात साहू समाज के चात्र चात्राओं को सम्मानित कर पुरुस्कृत किया गया साहू समाज के द्वारा बताया गया कि मा कर्मा बाई की कहानी हमारे देश में प्रचलित है कि भगवान जगरनाथ स्वए मा के हाथ की खिचरी खाने जगरनाथ से चल कर मा के घर तक आते थी और मा कर्मा स्वए भगवान को अपने हाथों से खिचरी खिलाती थी एक बार जब मा कर्मा को खिच्री बनाने में तेर हो गई तब भगवान जगनात ने मा के द्वार पर खड़े हो गई